तो आज मेष राशि वालों के लिए आज का दिन उनका कैसा रहेगा? इकतीस तारीख। द आर्क ऑफ कोवेनेंट, मतलब वो किसी ड्राइव में रहेंगे। द म्यूज, अपने पार्टनर के साथ वो एक बहुत अच्छा रोमांटिक टाइम स्पेंड कर सकते हैं। कोई ना कोई गुड न्यूज आएगी, मूवी देखने जा सकते हैं, ये गाइडेंस है। सो, वृषभ राशि के लिए बहुत सारा विजडम, मतलब बहुत सारा नॉलेज आज के दिन मिल सकता है। आ, कोई दूर से डिस्टेंस रिलेटिव या फ्रेंड का कॉल आ सकता है, एक इंट्यूटिव मैसेज है। और देखो king of the keys, king of the keys यही बता रहा है कि आपको कोई ना कोई एक बहुत अच्छी खबर मिल सकती है। आज का दिन आपके लिए शुभ रहेगा। तो नेक्स्ट राशि है मिथुन राशि। मिथुन राशि के लिए एंजल्स आज क्या गाइडेंस देना चाहते हैं? कोई टाइप का बैलेंस आएगा। द स्क्राइब, आप कोई नया काम कर सकते हैं। मेजर uh, आपके लिए स्प्रिंग और ऑटम, जैसे अभी आपको पता है सीजन चेंज हो रहा है, तो स्प्रिंग और ऑटम का कार्ड ये पता चल रहा है कि आप कोई नया काम चालू करेंगे। आप एक प्रोसेस में हो सकते हैं आज के दिन नया काम स्टार्ट करने के लिए। आपका दिन आज अच्छा रहेगा। लाइटनिंग बोल्ट, लाइटनिंग बोल्ट का बताता है कि ऑल ऑफ अ सडन आपको कोई ऐसी न्यूज आएगी जो थोड़ी आपके लिए शॉकिंग रहेगी। शॉकिंग मतलब नेगेटिव नहीं रहेगी, लेकिन कोई काम है जिसका आप सोल्यूशन नहीं ढूंढ पा रहे हैं, तो ऑल ऑफ अ सडन कोई आपको फ्रेंड या वो आके बता देगा और आपकी गाड़ी ऑन ट्रैक आ जाएगी। आप अपने दोनों कार्ड दे सकते हैं। तो जो भी कुछ आप काम कर रहे हैं आपके लिए बहुत बढ़िया दिन है और आपको ऑन ट्रैक लाने के लिए थोड़ा सा वो न्यूज आपको डिस्टर्ब कर सकती है कि आपने एक्सपेक्ट नहीं किया होगा। दूसरी राशि है सिंह राशि, विशेष फुलफिलमेंट का कार्ड है, मतलब आपने आज जो भी विशेष अभी तक मांगी हैं सो ये आज के दिन आपकी पूरी हो जाएंगी। आर्कएंजल माइकल आपको सपोर्ट कर रहे हैं और तीसरा कार्ड आपका जुपिटर का कार्ड आ रहा है। सो जुपिटर आपके लिए बहुत अच्छी गुड न्यूज लेके आएगा आज के दिन। हाई प्रीस्टेस, सो आपको काफी सारा डिवाइन नॉलेज है, आपको पता है आपको आपकी लाइफ में क्या करना है। कप्स की एनर्जी है, nine of cups, ultimate wish fulfilment होता है, मतलब जो भी कुछ आप चाह रहे हैं वो अल्टीमेटली आपका विश फुलफिलमेंट होगा आज के दिन। सो, आपको कुछ मैसेजेस मिल सकते हैं, ये इंट्यूटिव मैसेजेस हो सकते हैं। ईयर चक्रा मतलब कोई आपको बोल सकता है, कोई आके आपको कोई बात बता सकता है जो एक गुड न्यूज की तरह होएगी। जजमेंट का कार्ड है साथ में टैरो में। जजमेंट मतलब अगर पास्ट में आपको किसी नेगेटिव एनर्जी ने घेरा है या किसी ने बिट्रे किया है तो आपको आज के दिन जजमेंट मिलेगा। सेवन ऑफ पेंटिकल्स, अपने पैसे पे काम करेंगे और टू ऑफ वैंड्स अपने पैसे की तरफ पूरा फोकस रह, रहेंगे, लेकिन वैंड्स की एनर्जी है इसीलिए स्वॉर्ड्स की एनर्जी है, टेन ऑफ स्वॉर्ड्स की, तो शायद पीठ में दर्द या नेचुरल कोई भी अगर हड्डी में दर्द हो तो आप उसका ध्यान रखिएगा।
Nine of wands precise energy में रहेंगे, लोग अपने लोगों से ज़्यादा इंटरेक्ट नहीं करेंगे, अपने काम से काम रखेंगे। हाई प्रीस्टेस, हाई प्रीस्टेस का कार्ड ये कहता है कि आप अपने जो भी काम करते हैं उस काम में पूरा फोकस करेंगे, चाहे वो बिजनेस हो, घर हो, आप वर्किंग या वो हो सकती है। Ten of cups ultimate wish fulfilment होता है, मतलब जो भी कुछ आप चाहते हैं आज के दिन आपको वो अल्टीमेट विश फुलफिलमेंट मिल सकती है। कैसा रहेगा? स्वॉर्ड्स की एनर्जी में सिक्स ऑफ स्वॉर्ड्स मतलब आ, आपको अगर किसी ने धोखा दिया लव लाइफ में या पैसे में, तो आप उस एनर्जी से मूव ऑन करेंगे आज के दिन। और मैजिशियन, मैजिशियन का कार्ड ये पता है कि magic is in the air, आप जो चाहें वो कर सकते हैं, आप पैसा, लव लाइफ, हेल्थ, वेल्थ कुछ भी मैनिफेस्ट कर सकते हैं। एक और गाइडेंस है लास्ट, पेज ऑफ स्वॉर्ड्स, कोई ना कोई ऑफर आपकी तरफ बहुत जल्दी आने वाला है। सेवन डेज नंबर सेवन आपके लिए सिग्निफिकेंट हो सकता है। थोड़ी दिक्कत रहेंगी। एट ऑफ कप्स, जो पिछला आपको लॉस हो चुका है फाइनेंस में, उसके बारे में आप चिंता ज़्यादा करेंगे, सोच विचार ज़्यादा करेंगे। अगर बच्चे हों या लव रिलेशनशिप हो, वाइफ हो, किसी की हेल्थ को लेके आपको थोड़ी चिंता ज़्यादा रहेगी कुंभ राशि वालों के लिए, या ये आपकी भी खुद की भी हेल्थ के इश्यूज हो सकते हैं। पास्ट की एनर्जी है, मतलब जो चला गया है, ये रिलेशनशिप हो सकता है, आपका पैसा हो सकता है, उसको लेके आप बहुत ज़्यादा परेशानी में है। सिक्स ऑफ पेंटिकल्स है, लेकिन इसके इमीडिएटली बाद ये है कि आपको कोई ना कोई अच्छी गुड न्यूज़ पैसे से रिलेटेड मिलेगी।